मैं यूरोप के चार देशों का उल्डे करता हूँ, इंग्लेंड जो धाई सो साल हमारे पर राज करके गया हूँ, फ्रांस, इटली, स्पेन, मैं इतने ही राज्यों की बात करता हूँ, ये देश दो सो डाई सो साल तक दुनिया में सुपर पावर हुआ करते से, आज भी दुनिया में इनका दब्दबा है, आज अगर इन चारों देशों की कुल संख्या को जोड़ दें, तो वो भी जैसे उत्तर प्रदेश के 24 करोड है, इन चार देशों की जन संख्या भी 24 करोड होती है, हमारे तो अकेले यूपी की ही जनसंखिया 24 करोड है यानि की जितने लोग England, France, Italy और Spain इन चार देशों में रहते हैं उतने ही लोग हमारे उत्तरप्रदेश में रहते हैं लेकिन कॉरोना में इन चार देशों में मिलाकर उनकी जनसंग्या उत्तरपदेश जितनी है इन चार देशों में मिलाकर के एक लाग तीस हजार लोगों की मौत हो चुकी है एक लाग तीस हजार, जबकि उतनी ही जनसंख्या वाला हमारा उत्तपदेश, छैसो लोगों की जान गई है, कहां एक लाग तीस हजार लोगों की मृत्यूं और कहां छैसो लोगों की मृत्यूं, ये बात सही हैं, कि मृत्यूं मृत्यूं होती है, एक हो या अनेक हो, एक भी व्यक्ति के मृत्यूं दुखत है, लेकिन हमें ये भी मानना पड़ेगा कि इन चार देशों ने मिलकर अपने यहां जितने प्रयास किये, फिर भी उनके यहां यूपी से कई गुना जादा लोगों की जाने गई, और ये देश विक्सित हैं, उनके पास समसादन भी है, आप कोई यहां, वहां के सरकारों को चिंता नहीं हुगी, ऐसा तो नहीं है, लेकिन फिर भी अपने नागरिकों को बचाने में उन्हें वो सफलता नहीं मिली, जो सफलता आपको उत्तरप्रदेश को हासिल की है, हर उत्तरप्रदेश वासी को गर्व होगा, हर भारत वासी को गर्व होगा, साथियों, इस दोरान आप में से ज़्यादातर लोगों ने टीवी पर लगातार देखाऊगा, अमेरिका के रिपोर्ट तो लगातार आते थे, अमेरिका के पास क्या नहीं है, सब कुछ है, वो एक चुटकी में जो चाहिए वो इखटा कर सकता है, अमेरिका के पास साधन, संसाधन, आधुनिक, टेकलोजी, किसी चीज़ की कमी नहीं है, लेकिन फिर भी, आज अमेरिका कोरोना से बहत बुरी तरह प्रभावित हुआ, आप ये भी याद रखिए, कि अमेरिका की जनसंख्या करीब 33 करोड है, यूपी की जनसंख्या 24 करोड है, लेकिन अमेरिका में अब तक एक लाग पचीस हजार लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि हमारे उत्तर प्रदेश में 600 लोगों की मृत्य हुई है, अगर योगी जी ने और उत्तर प्रदेश के उनके सभी साथियों ने, उत्तर प्रदेश की सरकार ने सही से तैयारी नहीं की होती, अगर यूपी में भी अमेरिका की तरही तबाही मची होती, तो आज उत्तर प्रदेश में 600 नहीं, 85,000 लोगों की जान जा सकती थी, अगर हम किसी और देश से तुलना करें तो उस हिसाब देखें तो 85,000 लोग जान जाती हैं लेकिन जो मेहनत यूपी की सरकार ने की हैं हम कह सकते हैं कि एक प्रकार से अब तक कम से कम 85,000 लोगों का जीवन बचाने में वो कामियाब हुई है आज अगर हम अपने नागरीकों का जीवन बचा पा रहे हैं तो ये भी अपने आप में एक संतोष का विशा हैं और देश का आत्मविश्वास भी उसके कारण बढ़ता है लेकिन मैं एक पुरानी घटना को जरूर आज उलेक करना चाहूँगा एक वो भी दिन था जब प्रयाग राज तब के इलाबात के सांसर देश के प्रधान मंत्री थे और कुम्ब के मिले में भगदर बची थी सैंकडों हजारों लोग मारे गए थे तब उस समय जो लोग सरकार में थे उन्होंने सारा जोर मरने वालों की संख्या छिपाने में ही लगा दिया था अब आज उत्तरप्रदेश के लोगों का जीवन बच रहा है सुरक्षित हो रहा है तो यूपी के सांसर के नाते देश के नागरी के नाते भारत के प्रधान मंत्री के नाते जैसे आप सब को तसल्ली मिलती है मुझे भी तसल्ली मिलती है और साथियों इसमें भी हमें एक और बात हमेशा याद रखनी है ये ये सब उस थिती में हुआ जब देश भर से करीब तीस पहतिस लाग से जितने समीक हमारे कामगार साथी यूपी में पिछले कुछ हफ्तों में अपने गाउं लोटे थे सेंकडो स्रमिक स्पेशल ट्रेणों को चलवा कर यूपी सरकार ने मुश्किल में फसे अपने लोगों को बापस बुला लिया था दूसरे राज्यों से आये इन साथियों से संक्रमन के फैलाव का रिस्क और भी अधिक था लेकिन उत्तरप देश ने जिस तरह स्थीती को संवेदन सिल्टा के साथ सम्हाला उसने राज्य को एक बड़े संकट से भार निकाल लिया देश की भी बहुत बड़ी सेवा किये हैं उत्तरप्रदेश ने साथियों यूपी में 2017 से पहले जो भी सरकारे थी जो भी ववस्ताई थी जिस प्रकार से सासन चल रहा था जिस तरह की सरकारे चला करती थी उस हाहलात में हम इन नतीजों की कलपना भी नहीं कर सकते हैं पहले वाली सरकारे होती तो अस्पतालों की संख्या का बहाना बना कर अस्पताल में विस्तरों की संख्या का बहाना बना कर हम चुनवती को ठाल देते हैं लेकिन योगी जी ने ऐसा नहीं किया योगी जी ने उनकी सरकार ने हालत की गंभीरता को समझा उन्होंने समझा कि इतने बड़े देशों की क्या हालत हो रही है बड़े-बड़े सम्रुत्त देशों की बरबादी हो रही है तो उन्होंने बुरा अंदार लगा लिया और उए देखते हुँ उन्होंने और उनकी सरकार ने युद्धस्तर पर काम किया। क्वारंटीन सेंटर हो। आइसोलेशन की सुवीदा हो। इसके निर्मान के लिए पूरी ताकत जोग दी गई। आप कल्पनास कर सकते हैं। उनके पिताजी का स्वरवास हुआ हो। पिताजी के अंतेष्ठी में जाने के बजाएं। ये उत्तर प्रदेश के लोगों के लिए जिन्द की खपाने वाले योगी जी इस कोरोना से बचाने के लिए आपके साथ जूटे रहे। मैं योगी जी को अभिनांदन करता हूंगा नमन करता हूं।